सागर के आरटीयो कार्याले के पास बनाए गए इन्ने बस स्टेंड से या त्री बसों का संचालन आज से शुड़ू हो गया है मुख्य बस स्टेंड पर आने जाने वाली 445 बसें अब दो अलग-लग स्टेंड पर पहुँचेंगे लेकिन बहेरिया से न्यू आरटीयो बस स्टेंड जाने वाले रूट में बदलाव किया गया है ऑपरेटर्स यूनियन की मांग के मताबिक जला परशासन न्यू आरटीयो बस स्टेंड के लिए पिक एंड ड्रॉप रूट बतल दिया है न्यू रूट के अनुसार अब बसे आरटीयो बस स्टेंड से रवाना होकर तीली गाओं पुरानी पह्तिल रूट सिविल लाइन्स मकरोनिया चौराहा होकर चलेंगी बस स्टेंड आते वक्तियानी लौटते समय भी बसों का यही रूट रहेगा इस नई व्यवस्ता के बाद आनलाइन बुकिंग या अप्री बुकिंग कराने वाले यात्रों को सहूलियत होगी वह सिविल लाइन्स मकरोनिया चौराहा या तीली चौराहे के आहस पास से बस में सवार हो सकेंगे लोटते समय वह इन स्थानों पर उतर सकेंगे युकिंग के धक्ष पांडे ने बताया कि प्रशासन ने हम लोगों को बुकिंग कार्याले के लिए करीब 40-42 प्लाटों का आवंटन कर दिया है इसके अलावा जल्दी आर्टीयों की मौजूदगी में एक बैचर बुलाई जाएगी जिसमें इस नए रूट को आधिकान क्रूप से मनने कराया जाएगा बता दें कि एक दिन पहले जारी किया है आदेश में बहरिया, मकरोनिया और बमूरी चौरहा से होते हुए बस स्टैंड तक यातरी बस पहुँचती जिसे ऑपरेटर्स ने और विवहारिक बताते हुए विरोध जताया था इसके बाद विधायक की अध्यक्षता में बस स्टैंड पर एक बैठक हुई जिसमें कलेक्टर, नगर निगब प्रमिशनर और बस एसोसियेशन के लोग मौजूद थे जो टाइमिंग मतलब जो रूट बनाये थे वो अपरियोक थे तो बिधायक जी ने समझा और समझ के प्रशासन को आदेंगे कलेक्टर आयक तो महुद आए तो समझाया तो वो कनवे हैं और लिखके भी दे दिया हैं अब फोड़ी सी मतलब जनता को और हम लोगो परिशानी होगी सिफ्ट करने में क्यों कोई कोई जैसे हम नए मकान में पहुंचते हो तो दीए-दीए-अरची जो परिशानी होगी तो प्रशासन और हम मिलकर और बिधाईगी के माद्याम से वाज दूर करेंगे निश्चत अब नई जगा और नया बैस स्टेंड आया है तो कुछ ना कुछ ओप लग दिया है सागर को भी मिल लही है कुछ परिशानी है तो हम लोग भी शेयर करेंगे बस आप बिधार जाथ बाड़ी है हमारा पता है अब्सक्राइब करेंगे बाड़ी है